Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको स्टार्ट कर रहा हूँ जो सैम्पल पेपर नंबर थ्री था। Okay, actually sample paper three का कुछ पार्ट हमने कंटिन्यू नहीं कर पाए थे, तो हम यहाँ पर सैम्पल पेपर थ्री का जो कुछ पार्ट कंटिन्यू करेंगे और इस पर थोड़ा सा डिटेल में हम डिस्कस करेंगे कुछ पॉइंट को। सबसे पहले मैं यहाँ पर थोड़ा सा आपके लिए मैं सारणिक की बात करके लेके आऊँगा कि सारणिक के जो प्रश्न हैं आपके लिए वो कैसे आएंगे। देखिए सारणिक में जो ज़्यादातर सवाल आते हैं वो प्रूफ that के आते हैं, ओके, प्रूफ करने को। तो मुझे भी बिलीव है कि आपको जो सवाल आएगा वो प्रूफ करने को आएगा। तो इसके लिए आपको कुछ बेसिक ऑपरेशन आने चाहिए। ऑपरेशन यानी कि आपको कुछ जो आप लगाते हो प्रगुण, ओके, प्रगुण यानी कि प्रॉपर्टीज़ लगाते हैं, तो कुछ प्रगुण आने चाहिए और उन प्रगुण के लिए आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, तभी वो प्रगुण आपको बनेंगे। ओके, यहाँ पर मैं एक क्वेश्चन के माध्यम से आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ कि वो कैसे हम सॉल्व करते हैं इसके क्वेश्चन को। तो देखिए आपका सैम्पल पेपर का क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी जो आया है वो मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि किस तरीके से क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी करते हैं और सारणी के गुणधर्म का प्रयोग करके हम सिद्ध करेंगे। देखिए क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन कह रहा है कि सारणिक के गुणधर्मों का प्रयोग करके आपको क्या सिद्ध करना है। सिद्ध करना है वन प्लस ए, इधर पे है वन, इधर पे है वन और ये है वन और यहाँ पे है one plus B and then one, okay, और यहाँ पे है one one and one plus C. क्या आपको प्रूफ करके लेके आना है? प्रूफ करके लेके आना है this is equals to A B C one plus one upon A plus one upon B plus one upon C. ये देखिए कि बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, ओके, और ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आइए इसको हम सॉल्व करते हैं, देखेंगे इसको हम कैसे सॉल्व करते हैं। ओके, देखिए आपको सबसे पहले देखना है कि हमें जो प्रूफ करना है उस पर नजर डालिए आप अच्छे से। क्या कॉमन आ रहा है आपके पास? ए बी सी कॉमन आ रहा है और one plus one upon A one upon B one upon C भी चाहिए आपको। तो ये सोचो कि ये चीज़ जो है कैसे बनेगी, ओके, ए बी सी दो चीज़ें कैसे बनेगी, ठीक है ना। तो आपको इसको करने के लिए करना क्या पड़ेगा, देखो आप सोचो यहाँ पे कि अगर one upon A one upon B one upon C चाहिए है तो हम क्या कर सकते हैं, हम पूरी रो में अगर ए का डिवाइड कर दें, इस वाली रो में हम बी का डिवाइड कर दें, इस वाले रो में हम सी का, माफ़ कीजिएगा मैंने रो बोल दिया, कॉलम। ओके, अगर आप कॉलम में ए का डिवाइड कर दें तो क्या ऑपरेशन लिखते हैं आप, आप इस तरीके से लिखिए इसको, कैसे लिखेंगे, देखिए ए बी सी का मल्टीप्लाई और ए बी सी का डिवाइड, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसको मैं डिटर्मिनेंट को यानी कि सारणिक को ऐसे ही लिख दो, one one, okay, one one plus B and one और one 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 plus C, ये आपने लिख दिया। देखो क्या किया मैंने, ए बी सी का गुणा और ए बी सी का भाग। देखो अभी तो कुछ फर्क नहीं पड़ा। अब एक चीज आप समझो कि जो सारणिक होता है ना, उसमें जो एलिमेंट होता है वो किसी एक रो या एक कॉलम के साथ गुणा या भाग होता है। तो आपकी ज़रूरत क्या है? आपकी ज़रूरत है ए बी सी ऊपर बैठा रहे, तो ए बी सी को आप ऊपर बैठे रहने दो, और ये जो ए है और ये जो बी है और ये सी है, इनको वन बाई वन आप जो है इसमें एंट्री दे दो। किसमें दे दो आप एंट्री इनको? फ़र्स्ट रो में, फ़र्स्ट सॉरी फ़र्स्ट कॉलम में। तो देखो फ़र्स्ट कॉलम में आप एंट्री दोगे तो ये कितना बन जाएगा? ये बन जाएगा one plus A upon A, ये बन जाएगा वन अपॉन ए और ये बन जाएगा वन अपॉन ए। आपने क्या किया, ये जो ए था ना वन अपॉन ए था, ये जो नीचे बैठा हुआ था वो क्या था, one upon A. One upon A को आपने इसमें दे दिया, मतलब सब में ए का डिवाइड कर दिया। इधर देखो बी का सब में डिवाइड करो तो क्या हो जाएगा, वन अपॉन बी, ये हो जाएगा one plus B upon B और ये हो जाएगा वन बाई बी। और इसी तरीके से ये वन अपॉन सी, ये है वन अपॉन सी और ये है one plus C by C, ठीक है ना। अब थोड़ा सा इसको डिस्ट्रीब्यूट कर लो, ए बी सी बाहर बैठा दो, हाथ मत लगाओ, A B C, okay done. Then ये कितना हो गया, डिस्ट्रीब्यूट करो इसको, बांट दो, one by A plus one, one by B, one by C. ये कितना है, ये है वन अपॉन ए, ये है one by B plus one और ये है वन बाई सी। और ये कितना बनेगा, ये बनेगा वन अपॉन ए, ये बनेगा वन अपॉन बी और ये बनेगा one by C plus one, ठीक है ना। देखो इतना तो आ चुका है। अब आप देखो आपको कॉमन में क्या चाहिए था, आपको कॉमन में ये वाला पार्ट चाहिए, ए बी सी तो है ये one plus one upon A, one upon B, one upon C. तो ध्यान से देखो, अगर आप यहाँ पर ऑपरेशन लगा दोगे, अब ये सीखने वाली चीज़ है, ठीक है ना, बच्चों को इसमें प्रॉब्लम होती है। तो क्या ऑपरेशन लगेगा कि आर वन तुम बदल जाओ R one plus R two plus R three में। आर वन को जो है हम चेंज कर दें किसमें, R one plus R two plus R three में। तो बच्चों ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा ए बी सी, और आर वन में R one R two R three exchange हो गया, मतलब तीनों को ऐड कर दो, तो one plus one upon A plus one upon B plus one upon C. Okay, यहाँ भी कितना हो जाएगा, तीनों को ऐड कर दिया तो one plus one upon A plus one upon B plus one upon C, और यहाँ भी कितना हो जाएगा नीचे, one plus one upon A plus one upon B plus one upon C, यहाँ भी हो गया ना। और बाकी की चीज़ें एज इट इज़ लिख दो, क्या क्या है देखो यहाँ पे, यहाँ है वन अपॉन बी है, यहाँ one upon B plus one है, यहाँ वन अपॉन बी है, ओके एंड then यहाँ है वन अपॉन सी, यहाँ है वन अपॉन सी और यहाँ है one upon C plus one, ठीक है। चलो ये हो गया। अब एक काम करिए, आप क्या कर सकते हैं, अब इसके बाद में आप जो है ए बी सी, देखो ध्यान से, ये चीज़ तीनों कॉलम में है तो कॉमन आ जाएगी, और जब भी आप डिटर्मिनेंट से कॉमन लेते हैं तो किसी एक रो या एक कॉलम से कॉमन आता है, तो कॉमन ले लीजिए, one plus one upon A plus one upon B plus one upon C, बचने वाली चीज़ को एज इट इज़ लिख दो, क्या बच गया, one one one, okay, one upon B One upon C one plus one upon B और वन अपॉन सी और कितना हो गया यहाँ पे? ये हो चुका है वन अपॉन बी और one plus one upon C. ठीक है, ओके, नाइस। अब देखो हमें केवल इतना लेके आना, मतलब इसको अब हमें हल करना है। इसको हल करोगे तो आपके पास वन बचेगा, तभी तो आंसर इतना आएगा, क्योंकि आपका आंसर इतना आ रहा, मतलब ये वन बचना चाहिए। तो अब आप इसको डायरेक्ट भी ओपन कर सकते हो, क्योंकि आपने एटलीस्ट दो बार ये प्रॉपर्टी लगा दी है, दो बार प्रगुण लगा लिया है, तो आप इसको डायरेक्टली भी ओपन कर सकते हो और आप चाहो तो इसको जीरो जीरो बना के भी ओपन कर सकते हो। तो देखो क्या होता है कि अगर आप एक कॉलम में दो जीरो बना लेते हो तो थोड़ी सी आसानी हो जाती है ना, थोड़ी सी क्या हो जाती है, आसानी हो जाती है। तो आप यहाँ पे क्या करो, दो जीरो बना लो। तो क्या ऑपरेशन लगाओ, देखो मजे से, यहाँ पर ऑपरेशन लगाओ are to SIM SIM, क्या हो जाओ change, R two tends to R two minus R one, R two tends to R two minus R one and R three tends to R three minus R one, ये ऑपरेशन लगा दो। इससे क्या हो जाएगा, देखो ये वन है, are to में बैठा है, अगर इससे आप आर वन वाले वन को माइनस करोगे तो ये किसमें चेंज हो जाएगा, जीरो में चेंज हो जाएगा। ओके, तो मतलब आने वाले समय में देखो आर वन को तो आपको हाथ नहीं लगाना, आर वन में वन बैठा है, वन अपॉन बी बैठा है, वन अपॉन सी बैठा है। ओके, वन माइनस वन कितना हो गया, जीरो, और one plus one upon B minus one upon B मतलब केवल वन बचा, और ये भी कितना हो गया, जीरो। देन अगला operation R three minus R one, मतलब आर थ्री, ये जो आपके पास दिख रहा है आर थ्री, इसमें से किसको माइनस कर दो, ये ऊपर वाले को माइनस कर दो, तो वन माइनस वन नीचे वाले में से ऊपर वाला माइनस हो गया जीरो, ये again zero, and one upon C minus one upon C कितना बच गया, वन बच गया, ठीक है ना। और यहाँ पर जो चीज़ें थी वैसी की वैसी लिख दो, क्या क्या था, ए आपके पास था A B C and bracket में one plus one upon A plus one upon B plus one upon C, ये है। अब देखो आपको क्या करना है, यहाँ पर सबसे बढ़िया है कि आप इसको कॉलम वन के रिस्पेक्ट में एक्सपेंड कर दो, मतलब सी वन के रिस्पेक्ट में आप इसको प्रसारित कर दो। चलो तो मैं प्रसारित करता हूं, लिखेंगे सी वन के सापेक्ष प्रसारित करने पर। ओके, तो सी वन के सापेक्ष आपको प्रसारित करना है। आओ तो कैसे प्रसारित करते हैं, देखो ए बी सी, ये one upon A plus one upon B plus one upon C और प्लस वन भी था, ये देखो मैं भूल गया था, प्लस वन को लास्ट में लगा दिया, कोई बात नहीं। अब यहाँ पे देखो थोड़ा सा, हाँ ये देखो सी वन क्या है, तो सी वन का पहला एलिमेंट क्या होता है, प्लस, फिर दूसरा माइनस और तीसरा फिर प्लस, है ना, इस तरीके से होता है। तो चलो इसको हम ओपन करते हैं, इसके सारणिक को कैसे ओपन होगा, देखो ब्रैकेट लगा दो, तो वन सबसे पहले आएगा प्लस वन, ओके, और प्लस वन के बाद देखो क्या होगा, इससे जाने वाली रो और इससे जाने वाली कॉलम को छोड़ दो, तो क्या हो जाएगा, वन वन जा वन माइनस जीरो जीरो जा जीरो, जीरो इंटू जीरो जीरो हो गया। अगला क्या आएगा, अगला आएगा माइनस जीरो, तो जीरो के साथ आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं, क्योंकि जो भी आएगा जीरो हो जाएगा। लास्ट में फिर से क्या है, प्लस जीरो है, तो ले दे के आपके पास में कितना आ गया, ये वन आ चुका है, तो आपका आंसर हो गया A B C One upon A plus one upon B plus one upon C plus one और मल्टीप्लाई बाई वन तो फाइनल आपका आंसर जो आपको प्रूफ करना था वो आ चुका है A B C multiply by one plus one upon A plus one upon B plus one upon C यही आपको प्रूफ करना था hence proved okay so this is done.